Don't fear on fear, otherwise fear will fear you. तो guys मैं आपको बताना चाहूंगा कि हमारे लाइफ में आप कुछ करना चाहते हैं, कुछ बनना चाहते हैं, कुछ होना चाहते हैं, लेकिन ये problem नहीं आया एगर fear of failure. तो guys मैं आपको बताना चाहूंगा, ये जो fear of failure होता है, हमारे लाइफ को पूरा बरवात कर देता है, तो हम पूरा सोच में पढ़ जाते हैं, तो ये जो fear of failure से क्या करना चाहिए हम हो, अगर आप सोचेंगे कि Walt Disney की बात करें, Steve Jobs की बात करें, आप Thomas Alvar Edison की बात करें, आप Bill Gates सा ये लोग अपनी initial level में वो क्या किये थे, वो fail हुए थे, failure हुए थे, लेकिन आज की rate में वो कहां पे, ये आपको decide करना पड़ेगा, कि exactly वो आपको क्या करना है, और आपका जो failure मिला है, वहाँ पे आपको stop करना है, या उससे तो seep के आगे निकलना है, तो मैं आपको बता आपके हो, it is very very important topic, क्योंकि हमारे life में definitely बहुत समय हम failure पाते हैं, या तो fear हमारे पास लेता है, तो उसको हम कैसे overcome कर पाएंगे, इस बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे, तो guys मैं आपको बताना चाहूंगा कि पहला point है, कि figure out the way fear comes from, आपको ये समझना पड़ेगा, क exactly जो आपका डर है, वो कहां से exactly आ रहा है, कि आपके दिमाग ऐसा बन गया है, आप ऐसा सोच रहे हैं, या आपके family के बज़े सा आपके डर पेदा हुआ है, कि आपको friends साथ के बज़े से, या तो आपका teacher के बज़े से, या तो कोई किसी चीज को, कोई incident को लेका आपका fear आ कोई conclusion में पहुच पाएंगे, तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि आपको figure out करना है, कि exactly आपका fear कहां से आ रहा है, यह पहला point आपको करना है, second point मैं आपको बताना चाहूंगा कि आपको reframe the belief system you have goal for your goals, कि आपके life में जो भी आपका goals आपना set के हैं, उसके लिए कुछ आप बड़ा speaker बनना चाहते हैं, लेकिन problem यह होगा कि आपके दिमाग में ऐसा कुछ belief system आपके बैट गया है, कि बहुत सारे लोग अभी singer बन रहे हैं, कोई opportunities नहीं है, तो बहुत सारे already established है, तो बहुत competition है, तो मेरे को chance नहीं मेलेगा, मेरे talent बेकार हो गया है, तो यह क्या हो रह है, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपका जो भी आपका belief system है, उसका boyfriend कीजिये, about your goal, अगर आप boyfriend करते हैं, तो definitely आपका जो belief system वहां भी improve होगा, और आपका जो भी डर है, वो खतम हो जाए, देर मैं आपको बताना चाहूँगा, learn from the mistakes you have made in your life, अगर आपके life में आपन समझने की कोसिज करिए, उसको क्या rectify कर सकते हैं, उसको क्या समझ सकते हैं, और वहां पर क्या-क्या changes अपला सकते हैं, changes क्या-क्या ला सकते हैं, वहां पर बात कर सकते हैं, suppose मैं singer बनना चाहता हूँ, और मैंने एक performance दिया है stage पे, लेकिन वहां पे मैरा vocal का problem आ रहा है, या तो मैरा thought का problem आ रहे है, कोई भी चीज का problem आ है, तो मैं वहां पर क्या करूँगा, उसको rectify करूँगा, और next time जब भी कोई भी stress में जाँगा, तो उसको rectify करके मैं जाँगा, it doesn't mean कि मैरा मेरी goals को avoid कर दूँगा, और life में में कुछ नहीं करूँगा, तो ये आपको strategy apply करना है, जो आपने mistake किये हैं, उसके बारे में आपको सोचना पड़ेगा, और उसको rectify करके आगे बढ़ना होगा, then मैं आपको बदाना है कि आपके life में जब आप आगे बढ़ेंगे, ये जो fear आता है, तो वहापे क्या होगा कि आपको negative हो जाएंगे, आप लोगों की कारण negative हो तो आपका जो भी goal है, आप भूल जाएंगे या तो आपको demotivate हो जाएंगे, तो आपको हमें सा positive रहना है, ये positive कैसे रहेंगे, बहुत सरे लोग कहते है, positive रहो हो, positive रहेंगे, तो मैं आपको बताना चाहँगा कि ऐसे लोगों से मिलिए जो goal के बारे में सोचते हैं, बारे में सोच सकते हैं, उनके बारे positive activities सो कुछ फैलाता रहेंगे, आप अगर positive रहेंगे, तो आपका जो भी goal है, आपको हासिल करने में आसानी होगा, तो मैं आपको बताना चाहँगा कि always think positive and learn from your past mistakes, गैस मैं आपको बताना चाहँगा कि बहुत समय में क्या होता है, कि आप आपके life में जो हो गया है, आप सोचते क्या हो गया है, तो मैं आपको बताना चाहँगा, next point में ये है, कि just try to feel the worst scenario, आप आपके जो position अभी है, जो भी आपका fear है, आप उसके बारे में सोचे कि मेरा worst scenario क्या हो सकता है, जादे से जादा मेरा क्या होगा, अगर मैं सिंगर बनन काम कर रहा हूं, और वहां पर मेरा जल से जादा क्या loss होगा, कि मैं बन नहीं पाऊंगा, या तो मेरा जो भी talent है, कहीं पर 50% भी रह जाएगा, 70% रह जाएगा, तो वहां पर आपको ये सोचना है, कि ओर scenario में मेरा क्या होगा, मैं तो मरते नहीं जाओंगा, मैं तो कुछ इसा नहीं होगी, कोई मेरा को काट देगा, मैरा को मार देगा, इसा तो नहीं होगा ना, तो वह scenario तो आप सोच देखते हैं, कि मैरा से मेरा क्या होगा, मैं rejection मिलेगा, ठीके, मैरा performance रहेगा, rejection मिलेगा, कितनी बार rejection मिलेगा, जो थामा सावर लिपाई edition थे, जो बल्क बना तो आप तो कितनी बार कर रहे हैं, एक बार, पांच बार, दस बार, कितनी बार किये हैं, तो आपको यहाँ पर ही क्या करना है, वह scenario में आपको सोचना है, कि जैसे आदम रख्या होगा, तो यह आपको सोच सकते हैं, लास्ट पॉइंट इस बेरी इंपॉटन, कि जो सितना भी सार आपका फियर्नेस आ रहा है, तो उसकी कारण में आपको बताना चाहूंगा, कि हवे बेकव प्लान, अगर आपके लाइप पे बेकव प्लान आप नहीं रखते हैं, तो जो बनना चाहते हैं, अगर वो नहीं हो होते हैं, तो अगर आपके पास कुछ ऐसा टैलेंट है, जो आप करना चाहते हैं, तो मैं जो छेज़ आपको बताया, उस चीज़ को समझने कोशिज करेए, उस point को follow करिए definitely after जो भी fear आपका बोच चला जाएगा क्योंकि मैं इसी formula को use करता हूँ आपनी life में और मैं आज successful हूँ so definitely you can use this formula and you can become the successful and overcome the fear of failure so guys अगर आपको ये video पसंद आया है please like this video बहुत महनत लगता है और हमारे चैनल को subscribe करना ना मुले और जो घंटी का बटन है उसको click करने है तांकि हमारा further वीडियो आपको मिलता है thank you so much for watching this video thank you so much guys